Subscribe now and press the bell icon. Never miss an
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका verma education group में। आज की क्लास में हम बात करेंगे आइसोमेट्रिक टू ऑर्थोग्राफी। आज एग्जाम्पल और है एक हमारे पास, इस एग्जाम्पल को हम सॉल्व करेंगे फर्स्ट एंगल में। पीछे भी हमने दो क्लास लगाई थी, उसका सोल्यूशन किया था आइसोमेट्रिक टू ऑर्थोग्राफी। आज हम वही क्लास लगा रहे हैं एक नए एग्जाम्पल के साथ। आज की जो आइसोमेट्रिक व्यू है उसके अंदर क्या है, थोड़ा तिरछापन है। पीछे जो ड्राइंग हमने की थी उसके अंदर बिल्कुल चौरस था। अब ये आज वाली ड्राइंग है आइसोमेट्रिक है, इसमें देखो ये तिरछापन है, तो इसको हम कैसे बनाते हैं, इसमें कंफ्यूजन ज्यादा रहता है। तो आज मैंने ये एग्जांपल लिया है, इस एग्जांपल को सोल्यूशन करेंगे। हम किस में करेंगे, इसका सोल्यूशन करेंगे फर्स्ट एंगल में। हमने दो वीडियो पहले फर्स्ट एंगल की बना चुके हैं। ये साइड दे रखा है, ये फ्रंट दे रखा है, ये टॉप दे रखा है। नियम के अनुसार फ्रंट कहां बनेगा, इस साइड है तो फ्रंट यहां बनेगा टॉप के अंदर। तो अब देखो फ्रंट के अंदर क्या है, लेंथ देखो यहां से यहां तक कितनी है नब्बे, और इसकी हाइट कितनी है तीस और पच्चीस पिचपन, नब्बे बाई पिचपन। तो ये हो गया नब्बे का और ये हो गया पिचपन का। ये हमने बना लिया बाहर का बॉक्स। अब हम इस बॉक्स के अंदर देखो, यहां से देखो, यहां से यहां तक कितना चल रहा है, ये पच्चीस, वापिस यहां आ रहा है, यहां कितना आ रहा है, इस साइड में देखो यहां दे रखा है बीस, नब्बे में से बीस निकाल दो, कितने रह गए, ये यहां से यहां चलेगा सत्तर, इस साइड से बीस। तो अब हम यहां से इसको कर लेते हैं बीस, ये आ गया हमारा बीस। अब वापिस नीचे कितना आ रहा है, ये तीस, वापिस नीचे कितना आ रहा है, ये देखो यहां से यहां तीस, वापिस नीचे आ रहा है ये तीस, ये हमारा तीस आ गया। और ये इस पच्चीस पे मिल रहा है, यहां इस साइड वापिस मिल रहा है, तो हम इसको यहां मिला देंगे। ये देखो ये हमारा जो बाहर वाला एल है वो बन गया है बीस, और ये इस साइड में, ठीक है। अब इसके बाद देखो ये आगे वाला यहां से ये तिरछा है, ये बीस है, पीछे वाला ज्यादा है, ये यहां पे दिखाई दे रहा है। ये इसकी लेंथ निकालेंगे, टॉप से भी निकल जाएगी और ऐसे निकालेंगे तो बत्तीस आएगी। हम इसको टॉप बना के फिर ड्रॉ करेंगे, इसका बनाएंगे ताकि ज्यादा समझ में आएगा। अब ये हमारा इसका ये पोर्शन आ गया।
इतना छोड़ दो इसको एक बार, इसको एक बार इतना ही छोड़ दो, उसके बाद बनाएंगे हम इसका। अब हम जाते हैं टॉप के अंदर। ये देखो ये हमारा टॉप है, टॉप की लेंथ कितनी है नब्बे, नब्बे बाई साठ, तो ये आ गई हमारी साठ और ये आ गई हमारी नब्बे। बॉक्स बनाएंगे, ये हमने बॉक्स बनाया। अब टॉप के अंदर ये देखो यहां चल रही है, ये ऐसे ही बनेगा इस तरीके से। तो यहां से देखो यहां कितनी चल रही है बीस, और इस साइड कितनी है पीछे दस। यहां से तो हमारी हो गई बीस और इस साइड होगी हमारी दस, और ये इसके समांतर यहां चल रही है बीस, ठीक है। उसके बाद ये रेखा टेढ़ी वाली रेखा आ रही है, यहां से यहां पर आ रही है, जो यानी जो बीस वाले पॉइंट है यहां पे मिल रही है। तो हम क्या करेंगे, इस पॉइंट को यहां से यहां मिला देंगे, इस पॉइंट को यहां मिला देंगे, ये मिलाया हमने। अब ये देखो हमने ये बीस चला है यहां साइड में, इस साइड में बीस चला है, लेकिन पीछे वाली लेंथ ही हमने बीस लिए, लेकिन एक्चुअल में क्या है बीस नहीं है, ये इस लेंथ के ऊपर टच हो रहा है, ठीक है। तो इस लेंथ को हम क्या करेंगे, यहां पे इसको टच कराएंगे। ये देखो हमारी अब ये लेंथ है जो यहां जो बनेगी ना, ये जो एक्स्ट्रा लेंथ है इतनी, वो निकल के यहाँ पे आ चुकी है, तो हम ये बनाया है, ठीक है, इस पे मिला दिया। इसके बाद देखो टॉप के अंदर जाएंगे, ये रेखा कितने पे वापिस दस आ रही, ये देखो यहां से दस, ये बाहर वाली रेखा तो ये आ गई, ये वाली तो ये आ गई। अब अंदर वाली कितनी है, अंदर है दस, यहां से हमने क्या कितना किया दस किया, और इस लाइन पे मिला रहे हैं हम, यहां से भी हमने दस माप लिया इसके और इस पे मिला देंगे हम, ये मिल गया हमारा, ठीक है, ये हमारा मिल गया। अब नीचे वाला पोर्शन भी बन गया, ये वाला भी बन गया और ये वाला भी बन गया, हमारा कंप्लीट बन गया टॉप। टॉप के अंदर कोई दिक्कत नहीं है। अब हमारा फ्रंट क्या था, अधूरा था, फ्रंट अधूरा था, तो जो ये रेखा है ना, ये ये वाली मिली थी, इस रेखा से इस रेखा पे मिलेगा, इसके समांतर हम रेखा खींचेंगे और कितने नीचे आएगी, ये देखो पंद्रह, यहां से हमने पंद्रह लिए, ये रेखा आएगी ना, ये आ रही है, ये कितनी आएगी नीचे पंद्रह, इसके समांतर हमने इसके समांतर खींचेंगे, यहां पे आएगी हमारी पंद्रह और इसके समांतर इस साइड आएगी पंद्रह, यहां पे दोनों लाइनें क्रॉस करेगी, स्केल लेंगे तब हम, ये बन गया हमारा फ्रंट। फ्रंट में अब हमारी कोई दिक्कत नहीं है।
अच्छे से समझ में आता होगा। आप लाइक और शेयर जरूर कीजिए वीडियो को और कमेंट जरूर किया करें आप, ताकि पता चले कोई भी क्लास एक्स्ट्रा क्लास और बनानी है, कोई दूसरी क्लास तो हम लगा देंगे। आप कमेंट जरूर दिए, उसके हिसाब से हम शॉर्ट से शॉर्ट तरीके पे क्लास देने लगाने की कोशिश करेंगे। ये हमारा फ्रंट और टॉप। अब कौन सी रहेगी हमारी साइड? ये साइड रहेगी। साइड कहाँ बनेगी? यहां बनेगी। साइड यहां बनेगी। तो हम क्या करते हैं, यहां से देखो ये कितनी है साठ और हाइट कितनी है पचपन। तो ये भी हाइट हमारी कितनी ली थी पचपन, यहां पचपन और ये साठ, ये आ गई हमारी रेखा। सबसे पहले बॉक्स बना लेना है। जब बॉक्स बनाएंगे ना तब हमें अंदाजा आ जाएगा सब चीज का कि अभी अपनी लाइनें कहां कहां से ड्रॉ होनी है। अब ये देखो नीचे वाला बॉक्स बन रहा है कितने का, पच्चीस का। ये पच्चीस है, इस साइड भी पच्चीस है। अब ये देखो ये भी पच्चीस पे था, इसके समांतर ये रेखा आ गई पच्चीस की। उसके बाद हम जा रहे हैं ऊपर, ये देखो यहां आ गई साइड, यहां से कितनी चल रही है दस और वापस कितनी आ रही है पंद्रह। यहां से दस और यहां से भी इस साइड दस, नीचे कितनी आ रही थी पंद्रह, तो ये हमने दस से नीचे लाए पंद्रह, ठीक है। और वापस बीच में कितनी है ये चालीस है, हम चालीस चलेंगे। चालीस चलने के बाद कितनी बचेगी दस बचेगी। साइड से दस निकाल लो और पंद्रह नीचे ले आओ, ये हमारी साइड बन गई। ये साइड हो गई, ये फ्रंट हो गया, ये हमारा टॉप हो गया। अब देखो तिरछी होने की वजह से यहाँ फ्रंट में कितना अंतर आया, ये एक बॉक्स नीचे और बना, अगर चौरस होती तो ये बॉक्स हमारा नहीं बनता। अब एक बार हमने ड्राइंग बनाई है, दोबारा से चेक कर लेते हैं इसको सही से बन गई है क्या हमारी ड्राइंग, कोई चीज की त्रुटि तो नहीं है इसके अंदर। और उसके बाद क्या करेंगे, जो एक्स्ट्रा लाइन है उनको क्या कर देंगे, इरेज कर देंगे। ये हमारा टॉप है, टॉप के अंदर हम देखते हैं ये बीस का एक बॉक्स बन गया, बीस दस का, ये बीस और ये दस का, ये रेखा पे टच हो रहा है। पीछे वाला ये दस का, ये बाहर वाली रेखा आ रही है, ये अंदर वाली इस रेखा पर टच हो रही है, ये रेखा टच हो गई, बीस का ये हो गया हमारे पास, टॉप से ही बन गया। फ्रंट देखते हैं, फ्रंट में देखो नीचे एक एल बन रहा है, ये हमारा एक एल बन रहा है। उसके बाद क्या है, ये पीछे वाली रेखा, ये जो लाइन है ये दिखाई दे रही है, देखो यहाँ पे दिखाई दे रही है बीच का, ये भी तिरछे ना, जो ये बॉक्स है ये ये आ गया, और इसके बीच का जो आया ना वो ये ये आया, और ये इसमें जो आ गया ना इसका आ गया, ठीक है। इसके बाद क्या होगी साइड, साइड में हमने ये देखो ये एक बॉक्स बना है नीचे वाला, ये देखो ये बॉक्स बन गया हमारा। उसके बाद ये हाइट पूरी ऊपर से जा रही है और यहाँ पे बीस और ये ये देखो बीच में से खाली है, यहां से हम चलते हैं तब यहां ये हिस्सा क्या है, खाली है, तो इसको क्या करेंगे हम इरेज कर देंगे। अब ठीक है, अब हम क्या करेंगे, हमने देख लिया हमारी ड्राइंग सही है, तो अब हम क्या करेंगे, जो एक्स्ट्रा लाइन है उसको इरेज कर देंगे। अब इसके बाद क्या करेंगे, हम यहां सब पे नाम लिखेंगे। क्या करेंगे, विमांकन और विमांकन करेंगे और इनका सबका नाम लिखेंगे। क्या क्या नाम लिखना है, टॉप की जगह टॉप, फ्रंट की जगह फ्रंट, साइड की जगह साइड, और इसका विमांकन करना है हमें। तो विमांकन करेंगे। कितनी है हमारी यहां रेखा, नब्बे की टोटल लेंथ थी हमारी नब्बे। यहां से हमने अब इसका माप यहां दे देते हैं, इसका माप ये कितना है, ये हमारी साइड है, साइड में ये कितनी है हमारी पिचपन, पच्चीस और तीस, ये हमारी पच्चीस और ये हमारी तीस। इसको घुमा के लिखना है हमें, विधि के हिसाब से लिख, लिखना है। अगर ये सहरे के विधि में कर रहे हैं तो इसको पच्चीस को ऐसे लिखेंगे, पच्चीस और तीस को ऐसे घुमा देंगे इसको इस तरीके से। ये मैंने यहाँ आ नहीं रहा पूरे तरीके से, इसलिए मैंने यहाँ लिख दिया। सीट को हम घुमा लेंगे, बोर्ड को हम घुमा नहीं सकते कुछ हिसाब से। यहां पे हो गया विमांकन, इसके बाद ऊपर वाला विमांकन कर दो। ये चालीस, ये दस और ये दस। सब पे क्या करना है, एरो जरूर लगाने हैं। अब छोटी जगह होगी ना तो उस पे क्या करना है, जैसे ऐसे किया, ठीक है, इस साइड से दोनों तरफ से एरो लगाएंगे और बीच में दस लिख देंगे, ऐसे दस लिख देंगे, ठीक है। अब इसमें हमारा ये विमांकन हो गया, इस साइड विमांकन हो गया, यहां विमांकन करने की जरूरत नहीं है। अगर हमें सोचते हैं भी ये हमें कहीं भी पता नहीं चल रहा है ये रेखा कितनी है, तो यहां पे हम ये बता देंगे ये कितना है। देखो ये हमारा फ्रंट था, फ्रंट में ये कितनी है, बीस है, तो इसको क्या लिख देंगे, बीस, ठीक है। अब इस पे क्या करेंगे, सब पे नाम लिख देंगे टॉप और फ्रंट साइड। ये हल्की सी रेखा खींची, ये हमारा क्या है, टॉप, ये हमारी साइड, ऊपर लिखनी है साइड, यहां लिखनी है, और ये फ्रंट। स्केल की सहायता से समांतर लाइन खींच के ये हमें ऐसे बनाना है। ठीक है, ये हमारा क्या आ गया, साइड आ गई, फ्रंट आ गई और टॉप आ गया। अब इसमें क्या करते हैं, ऊपर लिखते हैं ऑल डायमेंशन इन एम एम, क्योंकि ड्राइंग सारी एम एम में चलती है। ऑल डायमेंशन इन एम एम एक अनुपात एक, यानी जितना ड्राइंग में दिए उतना ही हमने बनाया, एक अनुपात एक। अब हम बनाते हैं इसका सिंबल। तो इस सिंबल का वैसे तो कोई माप कहीं दिया नहीं है, एक्चुअल में माप नहीं है, बाकी इसको आठ और सोलह का मानते हैं, अलग अलग भी मिल जाएगी आपको। ये अंदर वाला है ना, इसकी त्रिज्या आठ यानी सोलह हो गई, और ये बाहर वाला है ना, इसको कई जगह बारह देते हैं, कई जगह सोलह देते हैं, हमने बारह ले लेते थे, हो गया चौबीस। अब इसको फर्स्ट एंगल में बनाया हमने, तो ये बाहर वाली रेखा है, ये बाहर वाली, और इसकी लंबाई भी निश्चित नहीं है, चौबीस बनाते हैं, इस प्रकार से बनेगा। और यहां पे क्या करेंगे हम, सेंटर लाइन बनाएंगे। ये हमारा सिंबल हो गया फर्स्ट एंगल का। थर्ड एंगल में ये ये वाला घूम के वापिस वैसे बन जाएगा। बस ये हमारा फर्स्ट एंगल का सिंबल हो गया। ये हमारा टॉप, ये हमारा फ्रंट, ये हमारी साइड। हमने ये एग्जाम्पल सोल्यूशन किया है। उम्मीद करता हूं ये एग्जाम्पल आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक जरूर कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में बताइए आपको कैसी लगी ये सीट, आपको कितना अच्छा है। और दूसरी क्लासों के दूसरी क्लास भी लगानी है तो उसके बारे में कमेंट दीजिए, आइडिया दीजिए, ताकि हम आपको सरल से सरल तरीके की वीडियो पढ़ाई के माध्यम से उपलब्ध करवा दें। तब तक नेक्स्ट वीडियो डालें, तब तक के लिए बाय बाय।